प्याज के भाव में आज भी तेजी देखने को मिल रही है। अच्छी क्वालिटी की लिवाली में जोड़ बनती हुई दिख रही है। तो कैसा रहा आज का प्याज का भाव, जानेंगे पूरी रिपोर्ट। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी। आज है 11 अक्टूबर और आप देख रहे हैं Amsurva एग्रो का डिजिटल पेज। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली आजादपुर मंडी की। तो आज कुल 150 गाड़ी के करीब प्याज बिक्री के लिए खड़ी है। वहीं आवक में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अब निर्यात की बात करें तो दुबई के बाजार में तीस रुपए से लेकर पैंतीस रुपए प्रति किलो तक का भाव देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं अलग अलग मंडियों और राज्यों के प्याज के भाव के बारे में। तो नासिक प्याज मंडी में एकदम सुपर क्वालिटी की बात करें तो 2400 तक नीलाम किया गया। वहीं सुपर क्वालिटी की बात करें जो कि अरब के देशों में ज्यादातर एक्सपोर्ट किया जाता है, वो 2200 से 2300 तक देखने को मिली। डबल पट्टी मीडियम साइज का भाव जहां 2000 से लेकर 2100 तक देखने को मिल रहा है। वहीं पे मीडियम क्वालिटी की बात करें जो कि मलेशिया, इंडोनेशिया, श्रीलंका जैसे देशों में निर्यात किया जाता है, वो 1900 से 2000 रुपए प्रति क्विंटल देखने को मिली। मीडियम मोटा प्याज की बात करें जो कि बिहार, ओडिशा, उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर सप्लाई किया जाता है, उसका भाव 1700 से 1800 रुपए प्रति क्विंटल दर्ज की गई। अब अगर हम बड़े साइज की हल्की क्वालिटी की प्याज की बात करें तो 1500 से 1700 तक किसका भाव देखने को मिला। गोल्टा प्याज जहां 1500 से लेकर 1600 तक मंडियों में देखने को मिल रही है, वहीं पे गोल्टी प्याज के भाव 1200 से लेकर 1400 तक है। अब बात करते हैं तेजी मंदी की। तो बाजार में आज भाव तेजी के साथ खुलती हुई दिखी है। हर क्वालिटी में 100 से 200 तक की तेजी देखने को मिली है। आज आवक में हल्की हल्की कमी देखने को मिल रही है। प्याज में लिवाली काफी अच्छी देखने को मिल रही है। सुपर क्वालिटी के प्याज को व्यापारियों द्वारा स्टॉक किया जा रहा है। बाजार में आगे एक बार गिरावट भी देखने को मिल सकती है, लेकिन उसके बाद दोबारा से तेजी के साथ ही कारोबार करता हुआ दिखेगा। पुणे प्याज मंडी की बात करें तो एक दो लॉट 2200 तक बिकी, तो वही एवरेज की बात करें तो 1700 से लेकर 2000 तक रहा। मध्य प्रदेश में जहां सुपर क्वालिटी उन्नीस रुपए से लेकर तेईस रुपए प्रति किलो तक भाव बिकता हुआ दिखा, वहीं पर एवरेज क्वालिटी की बात करें वो पंद्रह रुपए से लेकर अठारह रुपए तक के भाव पर ट्रेड कर रहा। अब दूसरे राज्यों की बात करें तो साउथ की मंडियों में 2500 से लेकर 3000 तक देखने को मिल रही है और मीडियम साइज की प्याज 2000 से 2500 तक देखने को मिल रही। बिहार की मंडियों में अच्छी क्वालिटी के प्याज 2000 से लेकर 2200 तक बिकता हुआ नजर आया। वहीं बंगाल की मंडियों में 2100 से लेकर 2300 तक का भाव देखने को मिल रहा। दिल्ली आजादपुर मंडी में नासिक के प्याज 2200 से लेकर 2600 तक सुपर क्वालिटी के प्याज बिकता हुआ दिखा है। वहीं मध्य प्रदेश की प्याज 2000 से लेकर 2400 तक के भाव पर आज बाजार खुला है। अब बात करते हैं लहसुन की। तो नई ऊटी लहसुन का भाव 2000 से लेकर 2500 तक नीलाम किया जा रहा। वहीं देसी मीडियम 1500 से लेकर 2000 तक के भाव पर ट्रेड कर रहा। हल्की क्वालिटी 500 से लेकर 1500 तक मिल रहा। बाकी और कोई भी रिपोर्ट निकल कर आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।